हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। देखिए आज मैं आपके लिए क्या बनाऊंगी। देखा आपने क्या है ये ये है gajar का रायता। चलिए बनाते हैं gajar का रायता, जो बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। ठंडी में खूब सारी गाजरें आती है, तो आप उनको किसी भी तरीके से खाएं, तो हमें गाजर खानी चाहिए, जो कि हमारी सेहत के लिए बहुत अच्छी होती है। चलिए बनाते हैं। देखिए लाल लाल गाजर कितनी अच्छी लग रही है। दो गाजर ले ली मैंने, इनको धो करके अच्छे से छील लिया। अब इसको मैं कद्दूकस कर लूँगी। ये देखिए कद्दूकस कर लिया तो एक प्लेट भर गई इसमें ही। कद्दूकस करने के बाद इसको मैं अब गैस पर रखूँगी एक भिगोना, और उसमें एक गिलास पानी डाल दूँगी। और वो पानी बॉयल होने के बाद उसमें नमक डाल दूँगी स्वाद के अनुसार। और ये अब इसमें मैं ये गाजर डाल दूँगी। गाजर मिक्स करने के बाद इसको मैं तीन मिनट के लिए पकाऊंगी ढक करके। अब ये मैंने मिक्स कर दी। अब इसको ढक करके मैं तीन मिनट के लिए पकाऊंगी, क्योंकि बहुत जल्दी गल जाएंगी। और ये पानी भी हम यूज में ले सकते हैं, इसमें आटा गूँथ सकते हैं, तरी वाली सब्जी में डाल सकते हैं। अब ये मैं गाजर निचोड़ ली और दही फेंट के ले ली अच्छे से। अब ये मैंने एक उसमें खरल बोलते हैं हम इसको, आप क्या बोलते हैं मुझे बताना। इस खरल में मैंने तीन मिर्चें और जीरा आधा चम्मच कूट लिया था पहले, जीरा कच्चा ही। उसके बाद मैंने इसमें ही हरी मिर्चें कूट ली। अब इस दही में मैं ये गाजर जो हमारी बॉयल हुई थी वो डाल दूंगी और इसको अच्छे से मिक्स करूंगी। देखिए अभी थोड़ी दही गाढ़ी लग रही है तो इसमें मैं दूध डाल लूँगी, थोड़ा सा दूध या पानी कुछ भी डाल सकते हैं आप, और उसको अच्छे से मिक्स करें। अब इसमें मैं ये जो हमारी हरी मिर्च और जीरे का पेस्ट था वो भी डाल दूँगी और उसको भी अच्छे से मिक्स करूँगी। हरी मिर्च का स्वाद ही बहुत अच्छा आता है इसमें डालने से। कच्चा जीरा डालें आप और हरी मिर्च डालें तो बहुत अच्छी लगती है। ये अब इसको मिक्स कर दिया मैंने अच्छे से। अब ये इसमें काला नमक डाल दूँगी स्वाद के अनुसार, क्योंकि थोड़ा सादा नमक तो पहले डाल दिया था, अभी काला नमक डाल देंगे। काले नमक से भी स्वाद अच्छा आता है और हाजमेदार होता है। फिर गैस ऑन करूँगी। गैस पे एक कड़छी में मैं सरसों का तेल आधा चम्मच के करीब और थोड़ी सी सरसों, उसको आप मोटी राई भी बोल सकते हो, और दो पिंच हींग के डाल दूँगी। और जो ये तड़का तैयार होगा इसमें आग उठ जाएगी, तब इसके बर्तन के अंदर डाल लेंगे तो उसकी आग की जो लपटें हैं बहुत ऊपर तक जाती हैं, इसलिए आप चेहरा अपना थोड़ा पीछे रखें। और इसको डालने के बाद एकदम आप बर्तन से ढक दें, ताकि जो हमारे हींग की और उस तड़के की जो खुशबू है इसमें रम जाए अच्छे से दही में, तो ये नुकसान भी नहीं देता फिर। जैसे कि अभी ठंडी है तो ठंडी में बोलते कि दही नुकसान देगी, लेकिन उसके बाद ये कोई नुकसान नहीं देगा आपको। अब ये रायता है खाने के लिए तैयार। दोस्तों आपको मेरी वीडियो कैसी लग रही है मुझे बताना कमेंट्स करके, और मेरी वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you.